Let's see the world from an eye of an architect. Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे अटैच वॉशरूम्स की, कि हमें अटैच वॉशरूम कैसे प्लान करने चाहिए। जब भी हम कोई रेनोवेशन करते हैं या कोई प्लानिंग करते हैं, हम हमेशा ध्यान देते हैं फिक्चर्स पे, टाइल्स पे, एसेसरीज़ पे, बट कभी भी हम फंक्शनली नहीं सोचते कि एक बाथरूम को फंक्शनली कैसे बिहेव करना चाहिए, उसकी क्या जोनिंग होनी चाहिए और सही फंक्शनल बाथरूम क्या होता है। आज हम बात करते हैं बाथरूम के जोनिंग की। बाथरूम की जोनिंग की बात करें तो बाथरूम में टू टाइप के एरियाज़ होते हैं। एक होता है ड्राई एरिया, एक होता है WET एरिया। ड्राई मीन्स सूखा, WET मीन्स गीला। ड्राई एरिया होता है डब्ल्यू सी और वॉश बेसिन, और WET एरिया होता है शावर एरिया। हमें फंक्शनल बाथरूम के लिए हमेशा इन दो एरियाज़ को अलग-अलग रखना चाहिए। हम इनको कैसे डिवाइड कर सकते हैं वो हम आगे देखते हैं। आपको अब एक लेआउट प्लान दिखाई दिया होगा जहाँ पे मेरी एंट्री करते ही मेरा बेसिन है, देन मेरा डब्ल्यू सी है, फिर मेरा शावर एरिया, यानी कि मेरा ड्राई एरिया जो है वो WET एरिया से बिल्कुल अलग है। अब हम इस WET एरिया को कैसे अलग कर सकते हैं, हम इसमें पार्टीशन प्रोवाइड कर सकते हैं जिसे बोलते हैं ग्लास पार्टीशंस। आपको इमेज में दिख रहा होगा ग्लास पार्टीशन, या फिर हम इसमें टाइल में ड्रॉप दे सकते हैं जिसे टेक्निकल टर्म में बोलते हैं बन्नी। या फिर हम प्लानिंग ही ऐसी कर सकते हैं कि जो मेरे दोनों एरिया हैं वो बाय वॉल डिवाइड हो जाए, ब्रिक वर्क से डिवाइड हो जाए। अब गलत जोनिंग देख लेते हैं क्या होती है। गलत जोनिंग होती है जहाँ मेरा ड्राई एरिया के बीच में WET एरिया आ रहा हो। प्लानिंग में जैसे आपको दिख रहा होगा कि मेरे डब्ल्यू सी और बेसिन के बीच में मेरा शावर एरिया आ रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है, यानी कि दोनों ड्राई एरिया के बीच में मेरा WET एरिया आ रहा है। मीन्स कि अगर मैं ड्राई एरिया दिन में दस बार भी यूज़ कर रही हूँ तो मेरा जो WET एरिया है वो सफ़र करेगा, वो उतनी बार ही गंदा होगा, जो कि टेक्निकल नहीं ऐसा होना चाहिए। अब आपको एक लेआउट दिख रहा होगा जिसमें मेरा बेसिन साइड में है, सेंटर में मेरा डब्ल्यू सी है, देन मेरा शावर एरिया। प्लानिंग बिल्कुल ठीक है, ड्राई एरिया WET एरिया से अलग, but there is no level difference. Level difference होना चाहिए आइदर बाय पार्टीशन और टाइल ड्रॉप। अब आपको एक और लेआउट दिख रहा होगा जिसमें मेरा सेंटर में मेरा बेसिन है, देन एक साइड में डब्ल्यू सी है, एक साइड में शावर एरिया है। प्लानिंग बिल्कुल ठीक है, मेरा ड्राई एरिया जो है WET एरिया से बिल्कुल अलग है। अब आपको एक और लेआउट दिख रहा होगा जिसमें जो मेरा शावर एरिया है वो कोने में आ रहा हुआ है। प्लानिंग बिल्कुल ठीक है, ऐसे प्लान हम कर सकते हैं। इसमें मेरा ड्राई एरिया जो है WET एरिया से अलग है। आपको एक इमेज दिख रही होगी, इमेज में क्लियर हो रहा है जो मेरा WET एरिया है उसमें मैंने बन्नी प्रोवाइड की हुई, यानी कि टाइल ड्रॉप प्रोवाइड किया हुआ है, पानी बाहर नहीं आएगा। एग्जाम्पल थर्ड है ब्रिक वर्क वाला, जहाँ मेरा शावर एरिया और डब्ल्यू सी के सेंटर में मैंने वॉल प्रोवाइड की हुई है, फिर उसको सब डिवाइड किया हुआ है पार्टीशन से as per shown in the pic.
आप ऐसे भी बाथरूम डिज़ाइन कर सकते हो। इफ़ मास्टर बाथरूम डिज़ाइन कर रहे हो जिसमें आप बाथटब प्रोवाइड कर रहे हो तो बाथटब हमेशा कोने में होना चाहिए, क्योंकि बाथटब जो है मेरा once in a while use होता है। बाथटब की स्टैंडर्ड हाइट होती है 15 इंच टू 20 इंच। आपको पिक में भी दिख रहा होगा कि वो हमेशा कोने में लिया हुआ है। आपको सेकंड लेआउट में भी दिख रहा होगा कि जो मेरा बाथटब का एरिया बिल्कुल अलग है as per shown in the pic. Thank you guys, hope do you like it. आपको समझ में आया होगा मेरे लेआउट से। Thank you.